नमस्कार साथियों, सुशांत सिंह राजपूत मामले में एक जो बड़ी बात सामने निकल करके आ रही है वो ये आ रही है कि लगभग एक साल पाँच महीने चार महीने बीत चुके हैं और अभी तक इस मामले का कोई भी खुलासा नहीं हुआ है। परंतु जांच एजेंसियों और जो सोशल मीडिया पे बातें चल रही है उसके मुताबिक इस हत्या का राज सुशांत सिंह राजपूत की मौत होने के सात दिन पहले की वारदात और जो घटना हुई है उस पर छुपी हुई है। तो आइए चलिए मैं आज की वीडियो की शुरुआत करता हूं और आपको बताता हूं कि एक्चुअली असली वाकया क्या है। सुशांत सिंह राजपूत की हत्या के पहले दिशा सालियान की हत्या होती है और आपको पता ही है कि दिशा सालियान सुशांत सिंह राजपूत की पूर्व सेक्रेटरी रह चुकी है और दिशा सालियान के शासन जब उनका जब वो नौकरी था वहाँ पे सुशांत के पास, उसी दरमियान रिया चक्रवर्ती सुशांत सिंह राजपूत के सारे स्टाफ को हटा देती है और सुशांत सिंह राजपूत के सारे चीज़ों को खुद कंट्रोल कर लेती है। अब जबकि दिशा सालियान का कॉन्ट्रैक्ट एक साल का था और वो कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो जाता है, उसके बाद दिशा सालियान की नौकरी डिसकंटिन्यू हो जाती है। लेकिन एक साल के अंदर दिशा सालियान और सुशांत सिंह राजपूत के बीच एक अच्छे रिश्ते रहते हैं, जो कि एक साफ सुथरा रिस्पेक्टेबल रिश्ता था। और इसीलिए जब दिशा सालियान वहाँ से नौकरी से हटी और एक अलग जगह पे जिस पार्टी में उसकी हत्या हुई है, वो सारी बातें उस रात को सुशांत सिंह राजपूत को बताया जाता है। दिशा सालियान ने फ़ोन करके बताया था और उस पार्टी का जो राज था वो बहुत बड़ा राज था, क्योंकि उस रात को जो दिशा सालियान की पार्टी थी उसमें बहुत सारे बड़े-बड़े हस्ती मौजूद थे। उसमें पॉलिटिकल लोग कहें या जो भी थे bollywood के लोग थे, वो सब लोग मौजूद थे। और दिशा सालियान की हत्या के बाद सुशांत सिंह राजपूत बेचैन हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, क्योंकि दिशा सालियान ने उनको सारी बातें बता दी थी। और जब इन माफियाओं को, इन bollywood के लोगों को ये पता चल गया कि सुशांत सिंह राजपूत को ये सारी बातें पता चल चुका है, तो इन लोगों ने पूरा एक साजिश तय किया और पूरी एक प्लानिंग तय की। ये जो बातें मैं बता रहा हूँ इसके बारे में लगातार सोशल मीडिया पे और हर जगह ये बातें चलते रहती है कि कहीं ना कहीं इस केस का कनेक्शन दिशा सालियान के केस से रिलेटेड है। लेकिन Mumbai पुलिस की बात देखिए कि Mumbai पुलिस ने आनन फानन में कुछ दिनों के बाद ही दिशा सालियान से रिलेटेड सारे डॉक्यूमेंट को डिलीट कर दिए थे अपने कंप्यूटर से। ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि किसी भी केस को जब तक नहीं डिलीट किया जाता है जब तक कि इस मामले में कोई सुनवाई ना हो जाए, कोई निष्कर्ष पर ना पहुंच जाया जाए। जबकि मुश्किल से केस का एक साल भी नहीं हुआ था और सारे चीज़ों को ख़त्म कर दिया गया।
और ये जो दिशा सालियान की जो हत्या होती है करीब छः सात दिन पहले और उसके बाद फिर सुशांत सिंह राजपूत की हत्या हो जाती है, तो दोनों के बीच का जो सात दिन का जो पीरियड है, वो सात दिन का जो गैप है, इन सात दिनों को अगर अच्छे तरीके से जांच किया जाए, अगर इन इन सात दिनों के दौरान ये देखा जाए कि सुशांत सिंह राजपूत के घर कौन कौन आया था, किस किस से फ़ोन पे बात हुई थी और इनके जो नौकर चाकर, सेक्रेटरी, ड्राइवर, ये लोग किस किस से संपर्क में थे, तो बहुत सारी चीज़ें निकल करके सामने आ सकती है। और उम्मीद है कि cbi इस मामले को देख रही होगी अच्छी तरीके से। और ये भी पता है मुझे कि cbi हम लोगों से ज़्यादा तेज़ है, क्योंकि ये उनका प्रोफेशन है, ये उनका काम है और वो हर पॉइंट पे जांच कर रही होगी और जांच का निष्कर्ष ज़रूर ही निकलेगा, जल्दी निकलेगा। तो चलिए अगले अपडेट के अगर कुछ आता है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। जय हिंद, जय भारत।